नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग क्लास 11 हिस्ट्री जो कि आज यानी कि 23 December को जो आप सभी का वीकली टेस्ट एग्जाम है उसके मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन को बताने वाला हूं, जो कि आपका आज के टेस्ट एग्जाम में डायरेक्ट देखने को मिलेगा। तो वीडियो पे आप लोग अंत तक बने रहें और इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन है कि यूरोपवासियों द्वारा उपनिवेशों की स्थापना का कारण था। तो देखिए, जो आपका यूरोपवासी है इसके द्वारा दूसरे देशों में जाकर के जो उपनिवेशों की स्थापना किया जाता था, इसका मुख्य कारण था उस देश से कच्चे माल की प्राप्ति करना, साथ ही साथ उस देश में अपने निर्मित माल का खपत करना, साथ ही साथ उस देश में आपका ईसाई धर्म का प्रचार करना भी था। यानी कि ये तीनों आपका यूरोपवासियों के द्वारा उपनिवेश की स्थापना का कारण था। इस वजह से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी कौन थे? तो ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी मावरियों को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा मावरियों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि मंचू राजवंश चीन में स्थापित हुआ। तो मंचू राजवंश चीन में कब स्थापित हुआ था? तो यह आपका सोलह सौ चौवालीस ईस्वी में स्थापित किया गया था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा सोलह सौ चौवालीस ईस्वी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया हुआ है कि चीनी क्रांति कब हुई? तो चीनी क्रांति आपका 1911 ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा 1911 ईस्वी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया हुआ है कि प्रथम अफीम युद्ध के बाद कौन सी संधि संपन्न की गई थी? तो जो आपका प्रथम अफीम युद्ध है बच्चों, ये आपका पहले बताइए कि कौन कौन से देश के बीच हुआ था। तो ये मुख्य रूप से आपका चीन और जो आपका चीन है और ब्रिटेन के बीच हुआ था। और इस संधि, इस युद्ध के बाद आपका क्या हुआ था, नानकिंग की संधि हुई थी। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा नानकिंग संधि। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया हुआ है कि क्यूमितांग दल के संस्थापक कौन थे? तो क्यूमितांग दल के संस्थापक आपका डॉक्टर सनायत सेन है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर सनायत सेन। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया हुआ है कि मेजी पुनर्स्थापना कब हुई? तो जो मेजी पुनर्स्थापना है बच्चों, ये आपका अठारह सौ सड़सठ से अड़सठ के बीच में हुआ था। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा अठारह सौ सड़सठ अड़सठ। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है, क्या है कि अफीम युद्ध किन दो देशों के बीच हुआ? तो अभी मैंने बताया कि यह मुख्य रूप से आपका चीन और ब्रिटेन के बीच हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा चीन एवं ब्रिटेन। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया हुआ है कि जापान में आधुनिकीकरण का एक दुष्परिणाम था। तो जो जापान है बच्चों, यहाँ पे जो आधुनिकीकरण आया इसका दुष्परिणाम क्या था कि उसके सांस्कृतिक पतन हो गया। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा सांस्कृतिक पतन।
अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया हुआ है कि टोक्यो का पुराना नाम क्या था? तो टोक्यो का पुराना नाम आपका क्योटो था। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा क्योटो। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि जापान की नई विद्यालय व्यवस्था क्या थी? तो देखिए जापान की जो नई विद्यालय व्यवस्था थी ये आपका 1870 के इस दशक में जापान के लड़के लड़कियों के लिए स्कूल जाना अनिवार्य कर दिया था। ये आपका जापान की विद्यालय नई विद्यालय व्यवस्था थी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। आज रखिएगा जापान की नई विद्यालय व्यवस्था क्या थी, अठारह सौ सत्तर के दशक में जापान में लड़के लड़कियों के लिए स्कूल जाना अनिवार्य कर दिया गया था। ये आपका ये नई विद्यालय व्यवस्था थी जापान की। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या था कि उपनिवेश स्थापित करने वालों को कहा जाता है। तो उपनिवेश स्थापित करने वालों को सेटलर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा सेटलर। क्वेश्चन सब्जेक्टिव में भी है कि सेटलर किसे कहते हैं, तो ठीक है याद रखिएगा उपनिवेश को जो स्थापित करता है उसी को क्या कहते हैं, सेटलर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि चीन का राष्ट्रीय पिता कौन है? तो चीन के राष्ट्रपिता आपका डॉक्टर सनायत सेन को कहा जाता है, सनायत सेन को। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा सनायत सेन। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि पेरी चारागाह कहाँ है, यानी कि पेरी का जो घास का मैदान है ये कौन से कॉन्टिनेंट में है, यानी कि महाद्वीप में है? तो ये आपका उत्तरी अमेरिका में है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा उत्तरी अमेरिका। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया हुआ है कि जॉन विकेलस बूथ के द्वारा किस अमेरिकी राष्ट्रपति की हत्या की गई थी? तो जॉन विकेलस बूथ के द्वारा आपका अब्राहम लिंकन की हत्या किया गया था थिएटर में। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा अब्राहम लिंकन। ये नाटक देख रहे थे, इसका हत्या कर दिया जॉन विल्किंसन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका विल्किंसन नहीं जी, जॉन विल्केस, ठीक है। अगला क्वेश्चन जॉन विल्केस बिल्ट, हाँ भाई ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि चीन में पिकिंग विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ था? तो चीन में जो पिकिंग विश्वविद्यालय है बच्चों ये आपका अठारह में स्थापित हुआ था। तो ऑप्शन में नहीं है दिया हुआ है, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ऑप्शन के अनुसार अगर देखा जाए तो 1902 होगा, लेकिन यहाँ पे एक्चुअल आंसर इसका अठारह होना चाहिए, नहीं दिया हुआ है तो आप लोग टिक करके आइए 1902, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या हुआ है, दिया हुआ है कि ताइवान चीन से कब अलग हुआ था? तो ताइवान पहले आपका चीन का एक पार्ट था, ठीक है, आज भी चीन ताइवान पे कब्जा करना चाहता है, तो ये आप कब अलग हुआ था? तो उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा उन्नीस सौ उनचास। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि सेटलर से आप क्या समझते हैं? तो अभी मैंने आपको बताया कि सेटलर या आबादकार उपनिवेश स्थापित करने वालों को कहा जाता है। आपका ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन भी था कि उपनिवेश स्थापित करने वालों को क्या कहा जाता है, तो उसे सेटलर या आबादकार कहा जाता है। साथ ही साथ यह शब्द आपका दक्षिण अफ्रीका के डच के लिए, आयरलैंड, न्यूजीलैंड एवं ऑस्ट्रेलिया में ब्रिटेन के लिए एवं अमेरिका में यूरोप यूरोपीय लोगों के लिए प्रयुक्त हुआ है। यानी कि यही लोग तो आपका क्या करते थे, आपका उपनिवेशवाद की स्थापना करते थे। जैसे भारत में किसके लिए प्रयोग होगा, तो ब्रिटेन के लिए, ब्रिटेन ने राज किया भाई। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि गोल्डन रश से आप क्या समझते हैं? तो देखिए यूरोपीय लोगों लोगों उत्तरी अमेरिका में सोने को लेकर के काफ़ी आशावादी थे। 1840 के दशक में संयुक्त राज्य अमेरिका में सोने के निशान पाए जाने लगे थे। उन्होंने अच्छा भाग्य कमाने के लिए आशा से यूरोपियों के बीच अमेरिका में प्रवेश करने की अंधी दौड़ पैदा कर दी। वे केवल सोने के भंडार पर नियंत्रण के लिए ही सोना जब प्राप्त करना चाहते थे। यूरोपीय लोगों के बीच इस दौड़ को गोल्ड रश कहा जाता है, ठीक है। इस मतलब जो वहाँ पे अमेरिका में सोना था भाई सब, तो वहाँ पे सब यूरोप में बहुत सारे देश है ना, तो सारा आपका सोना के होड़ में लगे, तो इसी दौड़ को क्या कहा जाता है, गोल्ड रश दौड़ कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखा आपका क्या है कि अमेरिकी क्रांति के क्या कारण थे। तो देखिए अमेरिकी क्रांति के कारण थे ब्रिटिश साम्राज्य में विरोध में जन समर्थन, आर्थिक असमानता, ब्रिटिश शासन के नियमों के खिलाफ विरोध, इसके अलावा अमेरिकी नागरिकों की स्वतंत्रता और स्वाधीनता की चाहत भी इस क्रांति का मुख्य कारण थे। तो याद रखिएगा इसका मुख्य कारण क्या था, आर्थिक असमानता, ब्रिटिश शासन के नियमों के खिलाफ विरोध, ठीक है। इसके अलावा आपका अमेरिकी नागरिकों में स्वतंत्रता एवं स्वाधीनता की चाहत, यानी कि, कि हमारा देश आजाद हो, तो ये आपका अमेरिकी क्रांति का मुख्य कारण था। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि सन यात सेन के तीन सिद्धांत इस तीन सिद्धांत क्या थे। तो देखिए सन यात सेन के नेतृत्व में 1911 में मंचू राजवंश की समाप्ति कर दिया, ठीक है, और चीन में गणतंत्र की स्थापना की। वे आधुनिक चीन के संस्थापक माने जाते हैं। वे एक गरीब परि-, परिवार से थे और उन्होंने मिशन स्कूलों से शिक्षा प्राप्त कर, मिशन, मिशन स्कूलों मतलब जो ईसाइयों के द्वारा चलाया जाता है, ठीक है, बहुत सारे बच्चे मिशन स्कूल से भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो मिशन स्कूलों से शिक्षा प्राप्त की, जहां उनका परिचय लोकतंत्र एवं ईसाई धर्म से हुआ। उन्होंने डॉक्टरी की पढ़ाई की, परंतु वे चीन के भविष्य को लेकर के चिंतित थे, ठीक है, चिंतित थे कि कैसा भविष्य होगा भाई, क्योंकि यहाँ पे ईसाई लो-, लोग राज कर रहे हैं। उनका कार्यक्रम तीन सिद्धांत सन मिन चुई के नाम से प्रसिद्ध है। ये तीन सिद्धांत क्या है आपका, देखिए। तो पहला सिद्धांत क्या था, राष्ट्रवाद, ठीक है। राष्ट्रवाद का मतलब क्या हुआ, इसका अर्थ होता है, इसका अर्थ था मंचू वंश, जिसे विदे-, विदेशी राजवंश के रूप में जाना जाता था, को सत्ता से हटाना, साथ ही साथ अन्य साम्राज्यवादियों को, इस साम्राज्यवादियों को सत्ता से हटाना। अगला था आपका गणतंत्र सरकार की स्थापना करना, दूसरा इसका था कि अन्य साम्राज्यवादियों को हटाना तथा गणतंत्र की स्थापना करना। तीसरा था आपका समाजवाद, जो पूंजी का नियमन करे और भूस्वामित्व को स्थापना समानता लाए। सन सन यात सेन के विचार कुमेनी तंग राजनीतिक दर्शन के आधार बने और उन्होंने कपड़ा, खाना, घर, परिवार, घर, परिवहन, इन चार बड़ी आवश्यकताओं को रेखांकित किया, ठीक है। तो ये सब आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था बच्चों, ये सारे क्वेश्चन को याद कर लीजिए। यही जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताएं उससे 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पक्का आएगा, साथ ही साथ आपका सब्जेक्टिव तो आएगा ही आएगा, ठीक है। तो चैनल पे आप लोग नए हैं बच्चों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, इस वीडियो को जितना हो सके लाइक करें और दोस्तों में शेयर जरूर करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।